Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं मैग्नेट वाले स्टॉक की। मैग्नेट यानी कि चुंबक वाला ये स्टॉक टपारिया ग्रुप का जबरदस्त debt free stock, growth stock और फ्यूचर वाला ये स्टॉक। तो चलिए देखते हैं डिटेल में, समझने की कोशिश करते हैं from fundamental perspective to price action perspective, सारी डिटेल समझेंगे। और पहले भी हम इसके बारे में बात कर चुके हैं, आज से कुछ 15-20 दिन पहले इसके बारे में डिटेल में चर्चा की थी और वहां पे उस वीडियो को भी आप देख सकते हो साथ में कि प्राइस किस तरीके से मूव कर रहा है। आज फिर से एक फॉलोअप यहाँ पे हम इसका क्रिएट कर रहे हैं, तो समझेंगे इसको डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। कंपनी का नाम permanent magnets limited. Permanent magnets, अब आपके मन में क्वेश्चन होगा मैग्नेट का काम क्या है? मैग्नेट बहुत सारे इक्विपमेंट्स में यूज होता है अलग-अलग तरीके से। तो टपारिया ग्रुप का ये स्टॉक बहुत इंपॉर्टेंट क्यों? एक तो डेट फ्री स्टॉक है, एक प्रॉफिट ग्रोथ देखो पिछले 3 साल का, और साथ के साथ अगर मैं बात करूं पी रेशियो देखिए और मार्केट कैपिटलाइजेशन, बहुत अभी इतना बड़ा ये स्टॉक नहीं हुआ है अभी की भी मीडिया में या लाइमलाइट में आए, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक मुझे ये लगा जब मैंने इसका प्रॉफिटेबिलिटी एंड रेवेन्यू देखा, प्राइस एक्शन पे ये रडार में आता हुआ दिखा, तो आपके सामने मैं इस स्टॉक को 15-20 दिन पहले ही लेके आ गया था। 47 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन अगर आप देखो पिछले कुछ सालों में बहुत ही बढ़िया ग्रोथ देखने को मिली है। ये देखिए 72, 92, 122, देखिए जरा यहाँ पे 2021 और 2020 में भी कोविड के टाइम फ्रेम भी रेवेन्यू में कोई कमी नहीं आई, बल्कि पिछले 12 महीनों में तो 128 करोड़ का रेवेन्यू दिखाया है। सिमिलरली अगर प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो पिछले 4 सालों के अंदर प्रॉफिटेबिलिटी देखिए, ये कोविड ईयर्स का प्रॉफिटेबिलिटी देखिए, अमेजिंग मैं कहूंगा। इससे पहले प्रॉफिटेबिलिटी जो कभी दिखी नहीं रही थी, बहुत ही कम थी, और पिछले 4-5 सालों में ये प्रॉफिटेबिलिटी कंसिस्टेंटली विजिबल है। इवन कोविड ईयर्स को भी अगर आप लगा लो तो आप कहोगे यार वाह बहुत अच्छा ये स्टॉक है। तो इससे इसकी डिटेल हमने ऑलरेडी काफी चर्चा की हुई है और कुछ दिन पहले यानी कि मार्च 15 को ही इसका डिटेल में वीडियो क्रिएट किया गया था, तो इसको जरूर देखें, इस वीडियो को जरूर देखें। तब प्राइस फोर फोर, अ, फोर वन फोर का था, यानी कि 414 का प्राइस था और काफी डिटेल में। लेकिन आज फिर से एक बार प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करेंगे। देखिए प्राइस एक्शन की जब भी बात आती है और हम आपके लिए रेगुलर वीडियोस में ये प्राइस एक्शन जो लेके आते हैं वो है बिल्कुल monthly, weekly, daily time frame पे फोकस करके। तो अभी के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे तो सबसे बेस्ट सिचुएशन आपको ये वाली देखने को मिल रही होगी। एक बढ़िया रैली यहाँ पे देखने को मिली थी।
ऑलमोस्ट 150 160 के लेवल से ये गया सीधे सीधे साढ़े चार सौ के लेवल पे। बढ़िया रैली मैं इसको कहूँगा। अगर आप देखोगे ये पॉइंट, ये पॉइंट देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये पॉइंट होते हैं, चाहे एमएसीडी की बात करो, चाहे आरएसआई की बात करो, चाहे प्राइस की बात करो, ये सीधे सीधे आपको इसी मैग्नेट की तरह अट्रैक्ट करते हैं जब इस तरीके से पोजीशन में स्टॉक आता है तो। लेकिन एक बड़ी रैली के बाद फिर से कंसोलिडेशन, वो भी टाइट वाली जो आपको ये देखने को मिल रही है, बहुत इंपॉर्टेंट ये कंसोलिडेशन है। इसीलिए इसको देखते हुए फिर हम आपके लिए इस स्टॉक का वीडियो लेके आए थे कि भैया टाइम वाइज करेक्शन देखने को मिल रहा है, कभी भी एक और बड़ी रैली, क्योंकि अभी मूविंग एवरेज से ज्यादा दूर तो गया नहीं है, तो एक और बड़ी रैली की एक्सपेक्टेशन यहाँ पे है। फिर उसके बाद हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि जो बहुत जबरदस्त वाली रैली है वो अभी एक आई है, एक और बड़ी रैली की उम्मीद यहाँ पे लगाई जा सकती है। इधर स्टॉप लॉस ऑफ डीप, अगर मंथली के हिसाब से चल रहे हो तो डीप इसके अराउंड, और उसको और छोटे टाइम फ्रेम पे जाके आप उसको इंप्रोवाइज कर सकते हो। तो ये आपने जरूर समझा, देखने की कोशिश करी, समझने की कोशिश करी, लेकिन अब मैं आपको लेके चलूंगा इसी के छोटे टाइम फ्रेम पे। बहुत इंपॉर्टेंट होता है, देखिए टाइम फ्रेम की बार बार हम बात करते हैं, देखिए किस तरीके से इंपॉर्टेंट है। और साथ के साथ अब देखिए क्यों ये दो तीन हफ्ते पहले यानी कि मार्च पंद्रह के अराउंड हमारी रडार में आया था, और उसका कारण था ये बेस का फॉर्मेशन। ये बिल्कुल बेस का फॉर्मेशन देखिए, one two three four five six, clear cut rejection from this zone, demand और ये वॉल्यूम्स जो हमें देखने को मिल रहे थे, ये इंपॉर्टेंट जो है नजरों में आने का कारण था। और साथ के साथ ये लेवल के अराउंड कंसोलिडेशन या पुल बैक की एक्सपेक्टेशन थी। अब मैं ठीक बिल्कुल आपको ये नॉइस क्लियर करने के लिए what we will do, we will just remove the candles with line. अब आप देखोगे कि क्या सिचुएशन देखने को मिली थी। ये लेवल ब्रेकआउट हुआ, ये पुल बैक हुआ यहाँ पे, और इसीलिए चार सौ चौदह के रेंज में आपके सामने ये वीडियो आ गया था इस मार्च की सीरीज में। और उसके बाद ऑलरेडी मैं कहूंगा दस परसेंट की रैली तो ये दे चुका है, दस परसेंट से ऊपर ही दे चुका है, ये देखिए आपको क्या हुआ। लेकिन अभी एक बड़ी रैली की उम्मीद जरूर यहाँ पे लगाई जा सकती है इस स्टॉक से, छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से, वीकली या फिर डेली के हिसाब से, मंथली के हिसाब से। और साथ के साथ अब देखिए इसका लाइन चार्ट रिमूव करके कैंडल में वापस आते हैं, तो समझ जरूर गए होंगे आप कि किस तरीके की सिचुएशन बन रही है। अब वीकली पे आ जाइए। अब आप अगर आप वीकली के लेवल को देखोगे तो ये लेवल यहाँ पे ब्रेकआउट होता है और फिर यहाँ पे हल्का सा करेक्शन आता है और फिर रैली स्टार्ट हो जाती है और सुपर मोमेंटम एरिया में हम पहुंच जाते हैं। तो अब बहुत इंपॉर्टेंट टाइम आ चुका है परमानेंट मैग्नेट्स के लिए। आरएसआई आपने देख लिया, एमएसीडी आपने देख लिया, now we will see daily time frame. Daily time frame को समझने की कोशिश कीजिए और बिल्कुल बारीकी से समझने की कोशिश कीजिए, जैसा कि पिछले वीडियो में भी हमने काफी अच्छे तरीके से आपको इन वॉल्यूम्स के ऊपर फोकस करवाया था कि कहां पे ये वॉल्यूम्स बन रहे हैं। और उसके बाद इस कंसोलिडेशन, अगर मैं मार्च सीरीज में जाऊं, मार्च पंद्रह के अराउंड हम इस लेवल की प्राइसिंग पे थे।
उसके बाद ये सीरीज देखिए हल्का सा कंसोलिडेशन जिसकी उम्मीद थी, क्योंकि यहाँ पे हमेशा कभी भी हो अगर ईएमए आपके बुलिश क्रॉस का फॉर्मेशन करते हैं तो पहला करेक्शन, अगर मार्केट मेकर सीरीज के हिसाब से हम बात करें तो पहला करेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब आप कहोगे यार ये क्या मार्केट मेकर, क्या स्मार्ट मनी के कॉन्सेप्ट्स की आप बार बार बात करते हो। देखिए मैं आपको फिर रिपीट करूंगा, चीजें एक ही हैं, यही चीजें हैं जिनको लोग अलग-अलग तरीके से बदल देते हैं। अगर वाइकॉफ की टर्मिनोलॉजी में बात करते हैं तो वाइकॉफ की स्प्रिंग के बाद यहाँ पे रिटर्न टू द बेस होता है जब, तो इसको कहा जाता है क्या, वाइकॉफ की टर्मिनोलॉजी में आप कहोगे यार बिल्कुल वहां पे रिटेस्ट हो रहा है। और अगर बात करते हैं ऑर्डर ब्लॉक थ्योरी वाले कहते हैं कि भैया ये return to the order block हो गया ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर के बाद। उसी तरीके से हर कोई उसको अपना एक नॉमेनक्लेचर दे देता है। तो ये उसी सिचुएशन में बुलिश क्रॉस का जब बनता है उसके बाद की जो करेक्शन है उसका रिजॉल्व होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और जैसे ही ये रिजॉल्व हुआ हम आपके लिए फिर से वीडियो लेके आगे, क्योंकि पिछला वीडियो इस रेंज में आपके सामने था मिड ऑफ मार्च में। अब बहुत इंपॉर्टेंट 200 एसएमए, अब आपको हो गया यार वाह, अब परमानेंट मैग्नेट तैयार हो रहा है एक बड़ी रैली के लिए। अगर पिछली रैली को आप देखो तो कहां से कहां तक, इस कंसोलिडेशन में 160 से लेके 480 तक की रैली कोई हल्की रैली नहीं होती है। अगर मैं इस कंसोलिडेशन से लेके चलूं, इस ब्रेकआउट के अराउंड से 170 के लेवल से भी लेके चलूं तो ये ऑलमोस्ट 170% की रैली है। और इन बिटवीन मान लो आपने इसमें ज्यादा नहीं तो अगर 100% भी कैप्चर कर लिया तो देखिए कोई कोई ज्यादा नहीं, इस, इस पूरी स्विंग के दौरान आपने कितना भी कैप्चर कर लिया, लेकिन अब सिचुएशन फिर से बदलती हुई दिख रही है। तो अब आप कहोगे यार अगला टारगेट क्या लिया जाए, तो अगला टारगेट मैं कहूंगा इस रैली को आप एंजॉय कर सकते हो। और स्टॉप लॉस की बात करते हैं, क्योंकि हम बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से चलते हैं, तो स्टॉप लॉस अभी का जो लेटेस्ट स्विंग लो है वो यहां पे है, लेटेस्ट स्विंग लो यहाँ पे है, डीप वाला स्विंग लो यहाँ पे अवेलेबल है 320 के अराउंड, और लेटेस्ट वाला यहाँ पे थोड़ा सा बफर लेते हुए यहाँ पे अवेलेबल है। और इमीडिएट अगर सिचुएशन यहाँ पे ब्रेक हो जाती है तो फिर आपको कहोगे यार इन एरियाज में भी देख सकते हैं। तो और इंपॉर्टेंट पार्ट रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मान लो अगर मेरा deep stop loss three, uh, four hundred की रेंज में और मैं 450 पे यहाँ पे खरीद रहा हूं और 50 रुपए का मेरा यहाँ पे रिस्क बनता है, एंड 50 रुपए का रिस्क बनता है और मैं 5000 से ज्यादा रिस्क लेना नहीं चाहता इस पर्टिकुलर स्टॉक पे, इस पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट पे, तो मेरा पोजीशन साइज 100 से ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि 50 इंटू हंड्रेड आप कहोगे यार ये तो सीधे सीधे भाई 50 इंटू हंड्रेड ये तो 5000 हो गया, तो इतना ही max loss we can afford, तो उसी हिसाब से पोजीशन साइज जाएगी हमेशा। देखिए डर बहुत बड़ा कारण, देखिए डर का बहुत बहुत बड़ा कारण होता है कि पोजीशन का पोजीशन साइज बहुत बड़ा हो जाना। अगर पोजीशन साइज आपकी रिस्क के हिसाब से, अफोर्डेबल रिस्क के हिसाब से कम होता है तो डेफिनेटली एक फियर फैक्टर वहां पे आपको देखने को मिलेगा। बट अगर यहाँ पे पोजीशन का साइज जो आपके मैं कहूंगा फियर फैक्टर के अकॉर्डिंग, आपके कैलकुलेटेड रिस्क के अकॉर्डिंग होगा, तो डेफिनेटली आपको डर नहीं लगेगा क्योंकि आप मैक्स रिस्क अपना पहले ही कैलकुलेट करके बैठ चुके हो। तो ये है रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब किताब जो आपको बताया जाता है, बार बार मिटिगेशन कंटिजेंसी के बारे में बताया जाता है, रिस्क मैनेजमेंट की टर्म्स के बारे में बताया जाता है और पोजीशन साइज उसी हिसाब से रखने के लिए कहा जाता है। तो ये रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से। और जनरली अगर आप देखोगे रिटेल, रिटेल यानी कि छोटा निवेशक, वो कभी भी रिस्क के बारे में सोचता नहीं, बल्कि अगर आप देखोगे कोई भी बड़ा इन्वेस्टर है जो यहाँ पे मोटा पैसा इन्वेस्ट कर रहा है मार्केट में, तो उसकी अपनी स्ट्रेटेजीज होती है रिस्क को मैनेज करने की। They always think from that perspective as well कि रिस्क कितना है, किस तरीके का है और उसका गोल क्या है। On the basis of that goal वो उसका रिस्क का कैलकुलेशन होता है। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में जरूर आएगा। परमानेंट मैग्नेट की काफी डिटेल्स हमने पिछले वीडियो में भी आपके साथ शेयर करी है और फिर से ये फॉलोअप हमने यहाँ पे क्रिएट किया, तो जरूर देखें पिछले वीडियो को भी। और फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए और मोटिवेट करते रहें अपने कमेंट्स के थ्रू, अपने लाइक्स के थ्रू, और वीडियो को शेयर करते रहें क्योंकि अभी भी हम काफी अंडररेटेड पोजीशन में हैं और उम्मीद करेंगे कि आपके सपोर्ट से यहाँ पे और भी लोग अवेयर हों और यहाँ पे एजुकेशन, अवेयरनेस, इंफॉर्मेशन स्प्रेड होती रहे। And thank you, thank you for watching the video.